नमस्कार। आज पाँच सितंबर है और पाँच सितंबर को डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी के जयंती पर हम लोग शिक्षक दिवस को जो है वो सेलिब्रेट करते हैं। आप सभी शिक्षकों को शिक्षक दिवस की हार्दिक शुभकामनाएँ और उन सभी बंधु बांधवों को जो शिक्षक के जो प्रोफेशन है उसके साथ में जुड़े हुए हैं। ऐसे तो परंपरा बहुत पुरानी है भारत देश के अंदर गुरु और शिष्य की, और गुरु को जो है आ, कई मायनों में आ, जो दूसरे संबंध हैं उन संबंधों से ऊपर रखा गया है। लेकिन आज के परिप्रेक्ष्य में जो गुरु और शिष्य का जो संबंध है और जो वो परंपराएँ हैं उन पर भारत की जो ये संस्कृति है गुरु और शिष्य की, उस पर कुछ जो परंपराओं पर कुष्ठाघात किया गया है, वो जो हम लोगों का ज्ञान और दर्शन है उस पर जो कुष्ठाघात किया गया है, उस जो परंपरा को विच्छेद कर दिया गया है, एक शिष्य और गुरु का जो संबंध था उसके बीच में आ, खाई पैदा कर दी गई है। वो वजह कुछ भी है, लेकिन इस सब संदर्भ में मैं आज जो है आपके साथ कुछ पॉइंट अपने शेयर करना चाहता हूँ और आशा करता हूँ कि आप भी उनको बीइंग ए टीचर और बीइंग ए स्टूडेंट और कभी भी अगर आप टीचर रहे हैं तो उनको समझेंगे और या फिर अपने जो बच्चे हैं या आपके जो स्टूडेंट हैं उनको प्रेक्षित करेंगे। पहला जो बिंदु है मेरा, जहां मैं डिस्क आज के पॉइंट में, आज के परिप्रेक्ष्य में, आज के संदर्भ में, आज के रेफरेंस में एक संबंध देखते हैं तो वो एक प्रोफेशनलिज्म के अंदर आ चुका है। लेकिन जब कोई टीचर classroom के अंदर टीच करता है, that time personally I feel, जब कोई टीचर टीच करता है class के अंदर तो वो अपने आप को एक आइडियल सिचुएशन के अंदर रखता है। वो आइडियल सिचुएशन जो है उसके कैरेक्टर से डेवलप होती हैं और उसका जो कैरेक्टर डेवलप हुआ है वो उसके एनवायरनमेंट से प्रभावित होता है। तो बहुत हद तक आज भी जब कोई टीचर class के अंदर टीच करता है तो वो आ, भाषण द्वारा, अपनी वाणी के द्वारा, अपने मोटिवेशनल फैक्ट्स के द्वारा जो उसके students हैं उनको मोटिवेट करता है। तो जो प्रेरणा है वो आज भी इस संदर्भ में, आज के परिप्रेक्ष्य में भी, जो जहाँ गुरु और शिष्य की परंपरा को जो है आ, एक तरीके से तोड़ा जा रहा है या तोड़ा गया है, आज भी टीचर अपने students को प्रेरित करते हैं आ, कुछ मोटिवेशनल स्पीच के द्वारा। ये संदर्भ दूसरा होगा कि आज उनके जो साक्ष्य वो students के सामने रखते हैं वो गुरु और शिष्य की जो परंपरा हमारे देश के अंदर रही है उन तथ्यों को, उन कहानियों को या उन शख्सियत या उन कैरेक्टर्स को नहीं रखते जो कि जिन्होंने हम लोगों की संस्कृति या सांस्कृतिक जो विरासत हम लोगों को दी है। आज के परिप्रेक्ष्य में भी जो टीचर हैं वो अपने शिष्यों को, अपने class को मोटिवेट करने के लिए कुछ उदाहरण जो है वो प्रस्तुत करते हैं। तो जो उदाहरण प्रस्तुति है, ये उदाहरण प्रस्तुति हम लोगों के संस्कृति के अंदर टीचर और जो स्टूडेंट हैं, class और जो टीचर और स्टूडेंट हैं, उनके बीच रखा जाता है। तो अब प्रेरणा एक पॉइंट हुआ है, प्रेरणा एक बिंदु है किसी भी टीचर के लिए, लेकिन वो आपको या स्टूडेंट को कैसे प्रेरित करता है। तो कुछ जो students हैं उनका जो कंसंट्रेशन है, आज के परिप्रेक्ष्य में जिस तरीके का वातावरण मिला है और जिस तरीके की अप्रोच हुआ है या जिस तरीके का एक्सपोजर बहुत कम उम्र के अंदर मिल चुका है, तो वहाँ students की जो कंसंट्रेशन है वो कम हुई है। और जब स्टूडेंट की कंसंट्रेशन कम हुई है तो उसका जो आ, किसी एक विचार को सुनने में उसकी जो इंद्रियाँ हैं जो सुनने का काम कर रही हैं, जो देखने का काम कर रही है, उनको एक जगह एक बिंदु पर रख पाना आ, थोड़ा students के लिए आज के टाइम में, आज के समय में मुश्किल हुआ है। तो ये जो मुश्किल हुआ है, इसमें जो टीचर है, जो एक आपको टीच करने के लिए आया है, उसको अपना लेक्चर 45 मिनट्स में या वन आवर में कंप्लीट करना है, 60 मिनट्स में कंप्लीट करना है। तो वो जो डिस्ट्रैक्शंस है बेसिकली दैट विल उसका जो पर्सनल कैरेक्टर है उसको जा कर के हर्ट करता है आज की डेट के अंदर। तो ये जो हर्ट वर्ड मैंने यूज किया है ये इसलिए किया है कि टीचर के अंदर भी जो धैर्य है, जो पेशेंस है, वो कम हुआ है और वो जो रिलेशनशिप है वो टीचर के साइड से और स्टूडेंट के साइड से दोनों ही जगह वो उसमें कुछ बदलाव हुआ है। तो किसी class के अंदर जब कुछ students अपनी जो कंसंट्रेशन है उसके कारण पढ़ाई का एक जो बिंदु है उस पर फोकस नहीं कर पाते हैं, तो जो टीचर है जो class में टीच कर रहा है वो मेल या फीमेल कुछ भी हो सकता है, अध्यापक या अध्यापिका वो हो सकती है, तो उनका जो धैर्य है कुछ देर तक के लिए तो वो उसको रखेंगे, लेकिन जब ये कंटिन्यू रहेगा तो उनका धैर्य समाप्त हो जाता है और उनका जो पर्सनल कैरेक्टर है वो सामने दिखाई पड़ता है। और उस कैरेक्टर के अंदर जो क्रोध है या फिर कोई टॉन्ट टाइप का जो वर्ड्स हैं वो कम्स आउट, वो बाहर आते हैं। तो यहाँ एक बिंदु, दूसरा बिंदु जो मैं हाईलाइट करना चाहता हूँ कि एक जो टीचर की शख्सियत है, एक जो टीचर का अपना कैरेक्टर है, उसके अंदर धैर्य ज़रूरी है और ये धैर्य रूटीन के अंदर नहीं आ पाता है कि आप रूटीन में class टीच कर रहे हैं तो आ जाएगा। अगर आपने अपने कैरेक्टर पर ध्यान नहीं दिया, आपने कुछ प्रैक्टिसेस पर ध्यान नहीं दिया, तो वो पेशेंस जो है, क्योंकि आप भी मैं भी ह्यूमन बीइंग है, तो वो जो धैर्य है वो डगमगा सकता है।
तो दो बिंदु पर मैं अभी बात कर रहा हूँ आपके साथ में। एक आ, मैंने अभी बात की कि जो संबंध है स्टूडेंट और टीचर का, उसमें जो टीचर का धैर्य है और जो स्टूडेंट का जो फोकस है वो आ, जब मैच ना कर पाए, और मैच ना कर पाए का वजह कुछ भी हो सकता है। अब आ, ये अगर मैं खुलकर बात करना चाहूँ तो किसी एक सब्जेक्ट को टीच करने के लिए टीचर का जो कम्युनिकेशन है that will be that should be basically effective. लेकिन अगर ऐसा ना हो, उसके पास ज्ञान हो, तो क्या वो टीचर नहीं हो सकता? और अपने जो ज्ञान या उसके पास जो इन्फॉर्मेशन है उसको वो 45 मिनट्स में शेयर करना चाहता है, ठीक है, तो क्या class इतना डिसिप्लिन नहीं रख सकती कि वो उस बात को सुने? और नहीं सुना जाए तो क्या इतना पेशेंस या इस तरीके का फोकस स्टूडेंट का इतनी यंग स्टेज में नहीं हो सकता कि वो उस फोर्टी फाइव मिनट्स को ध्यानपूर्वक सुन पाए? तो यहाँ कॉन्फ्लिक्शन आ जाएगा इन थॉट के अंदर कि क्या ये जिम्मेदारी केवल students की है, वो क्यों 45 मिनट्स तक सुने, या फिर वो 45 मिनट्स तक जब टीचर बोल रहा है तो वो जब बोल रहा है तो किसी इंफॉर्मेशन को लेकर के बोल रहा है, क्या वो इंफॉर्मेशन बच्चे तक पहुँच पा रही है या बच्चे तक नहीं पहुँच पाई। अब यहाँ पर दो बिंदु बड़े आ, मुझको लगता है कि खास होंगे। एक वो टीचर जिसको इंफॉर्मेशन शेयर करना है लेकिन उसका कम्युनिकेशन या कुछ इस तरीके का उसका कैरेक्टर है कि वो अपने ज्ञान को तो अच्छी तरीके से रख पाता है, लेकिन जो ऑडियंस है, जो उसके students हैं, वो उसको एक्सेप्ट नहीं करते हैं। तो उस स्थिति में class के अंदर का जो डिसिप्लिन है, दैट मीन्स कि जो उसकी आवाज़ है या जो उसका इंफॉर्मेशन है उसको वो ग्रहण नहीं कर पाते हैं। इसकी दो वजह हैं। तो एक तो जो मैं अभी बोल चुका हूँ कि students का आज के टाइम में जो फोकस है वो कम हुआ है। दूसरा ये कि अब ये जो class है, इस class के अंदर जो वो टीचर आपके साथ में ज्ञान शेयर कर रहा है, जो नॉलेज, जो इंफॉर्मेशन शेयर कर रहा है, वो आपने इस class से पहले फाउंडेशन बना चुकी होगी और उसके आधार पर वो अब इस class के अंदर वो इंफॉर्मेशन ज्ञान को शेयर कर रहा है। अगर आपने इससे पहले उस ज्ञान को या उस इंफॉर्मेशन, उस नॉलेज को अचीव नहीं किया तो आप को वो जो ज्ञान आपके टीचर, आपके गुरु या आपके मेंटर शेयर कर रहे हैं, वो आपको उसमें इंटरेस्ट नहीं आएगा, आपको उसका पता नहीं लगेगा। तो दो पॉइंट में मैंने अपनी बात रख दी है कि एक वो टीचर जिसके पास में नॉलेज है, जिसके पास में इंफॉर्मेशन है, और class के हिसाब के मुताबिक वो उस इंफॉर्मेशन को रखना चाह रहा है, लेकिन दूसरी साइड में जो स्टूडेंट हैं उस students को पिछली class में वो उसको अच्छे से पढ़कर नहीं आए और आ, उनका जो है अब इस class के अंदर है और वो ज्ञान जो टीचर उनके साथ में शेयर कर रहे हैं वो उसी परिप्रेक्ष्य में है, लेकिन कैरेक्टर जो उस टीचर का है वो उतना अफेक्टिव नहीं है या उस तरीके से नहीं रख पाया अपने आप को, लेकिन ज्ञान वो शेयर कर सकता है। तो class के अंदर जो इनडिसिप्लिन है वो किस वजह से होगा, वो जो है मेरा यहाँ जो मानना है वो ये मानना है कि जो students हैं वो सक्सेसिवली एक class के बाद दूसरी class या तीसरी class में जब पहुँचते हैं तो मान लिया जाता है कि उससे पहले का जो आधार है वो वहाँ पर पूर्ण कर पाए। तो अब ये जो ज्ञान उनकी टीचर, उनके गुरु शेयर कर रहे हैं तो ये अब उससे आगे का है, उससे अगला है और इसको ही शेयर करने के लिए वो आपके साथ में यहाँ 45 मिनट्स रहेंगे। लेकिन आपको वो चीज़ समझ नहीं आ रही है, आपका फोकस उस चीज़ पर नहीं बन पा रहा है। ये दो जो बिंदु हैं ये बड़े काम के हैं और इनको ध्यान में रखना बहुत ज़रूरी है किसी भी स्टूडेंट को कि अगर कभी ऐसी सिचुएशन आ जाए तो आप समझें उस समय कि टीचर आपके क्या बोल रहे हैं, क्या बता रहे हैं, क्या सिखा रहे हैं, बजाय इसके कि वहाँ आप class के अंदर इनडिसिप्लिन करें, अनुशासनहीनता करें और किसी एक कैरेक्टर को, किसी एक टीचर को जो है आप बिना किसी बात के, बिना किसी धैर्य के उसमें अव्यवस्था स्थापित कर दें। तो बात बड़ी लंबी हो जाएगी और बात इधर से उधर भी जा सकती है, क्योंकि जब एक परिप्रेक्ष्य को सामने रखा जाता है तो दूसरा जो संदर्भ है वो अपने आप को ये ना समझे कि मुझे नीचे रखा गया है। यहाँ मेरा केवल तात्पर्य यह है कि मैं किसी टीचर का फेवर ना लेकर के केवल इतना बता रहा हूँ कि भाई एक टीचर का कैरेक्टर इस तरीके से डेवलप हुआ है, टीचर एक ह्यूमन बीइंग है, उसका जो कैरेक्टर डेवलप हुआ है वो एक एनवायरनमेंट से डेवलप हुआ है। नेचर उसकी जो कैरेक्टर की है वो इस तरीके से उसने रखा कि वो बहुत ज़्यादा घुल मिल नहीं पाया, बहुत ज़्यादा इधर उधर की वो बात नहीं कर पा सकता। तो वो केवल अपने जो एग्जाम्पल हैं उसने जो ऑब्जर्व की है अपनी स्टडीज़ के थ्रू या अपने जो उसके आइडल रहे होंगे उनके थ्रू केवल उन्हीं को रख पा रहा है। लेकिन आज के परिप्रेक्ष्य में, आज के समय जो समाज है उस परिप्रेक्ष्य में जब ये बच्चे या जो students हैं जो class के अंदर बैठे हुए हैं उनका भी एक अपना कैरेक्टर है, उनका भी एक एनवायरनमेंट के थ्रू अपना कैरेक्टर डेवलप हो रहा है। लेकिन अब सवाल ये आएगा कि जो परिप्रेक्ष्य है, जो class का परिप्रेक्ष्य है, जो एक किसी संस्था का परिप्रेक्ष्य है, उस परिप्रेक्ष्य में जब देखते हैं तो यहाँ जो टीचर है और वो अपनी नॉलेज को, अपने टाइम को प्रॉपरली अगर यूज कर रहा है और एक ज्ञान या इंफॉर्मेशन को प्रेषित करना चाह रहा है, ट्रांसफ़र करना चाह रहा है दूसरी साइड में, तो it is the responsibility of the students that they basically maintain the decorum of the classroom. अगर नहीं समझ में आ रहा है तो वो समझें कि ये जो टीचर है वो बोल क्या रहे हैं, किस परिप्रेक्ष्य के बारे में बोल रहे हैं, क्या ये परिप्रेक्ष्य जो है जो अभी उनका है class का उसी संदर्भ में है या किसी दूसरे संदर्भ में है। अगर इसी संदर्भ में है तो इससे पहले क्या इससे रिलेटेड उन्होंने जो बेसिक इंफॉर्मेशन थी वो पढ़ ली है और नहीं पढ़ी और अब समझ में नहीं आ रहा और अब डिस्टर्बेंस क्रिएट कर रहे हैं, तो क्या अब जो वो ज्ञान या इंफॉर्मेशन या जो सूचना प्राप्त कर सकते थे तो क्या अब वो इस सूचना का जो समय था उसको वेस्ट नहीं कर रहे हैं। तो पॉइंट केवल इतना ही है कि अगर class में आपका कोई टीचर आपके साथ सीरियस या किसी एक कैरेक्टर के साथ में बंधा हुआ है तो accept that only the information. एक स्टूडेंट का, मैं यहाँ पर इस बात को भी बोल रहा हूँ कि एक स्टूडेंट का जो मतलब है केवल वो ज्ञान इंफॉर्मेशन के साथ में है और वो ज्ञान इंफॉर्मेशन किसी व्यक्ति के द्वारा उसको तभी प्रेक्षित हो सकता है या तभी वो उसको एक्सेप्ट कर सकता है अगर वो उस पर्सनालिटी को, उस कैरेक्टर को वो एक्सेप्ट करता है एज ए टीचर, कि वो जो ज्ञान दे रहा है वो ये ज्ञान इस प्रकार या इस संदर्भ में दिया गया और इस तरह से है। तो यहाँ फिर और कोई बिंदु भी आ सकता है कि भाई टीचर को अब क्या बोलने लगे हैं, टीचर को ऐसा होना चाहिए कि वो class के रूम के अंदर एंटरटेन कर, students को एंटरटेन करे। दैट मीन्स कि वो कंटिन्यूअस टीच ना करे, वो कंटिन्यूअस जो एक इंफॉर्मेशन है उसको ना शेयर करे, वो बीच बीच में बच्चों को कुछ ऐसे चुटकुले, कुछ ऐसी कहानियाँ सुनाए कि बच्चे जो है यहाँ से स्विच करके अपना एंटरटेन कर लें। उनको जो एक डीप नॉलेज थी उसको हटा करके एक लाइट और एक चीप जो चुटकुला है या जोक है उसको सुना दिया जाए और उसको ज़्यादा इंपॉर्टेंस मिले बजाय कि उस नॉलेज को, उस डीप नॉलेज को जिसके लिए एटलीस्ट ट्वेंटी मिनट्स की या थर्टी मिनट्स की कंसंट्रेशन वाज रिक्वायर्ड। तो पॉइंट अब ये है कि जो ये संस्कृति है, इस संस्कृति के अंदर, इस आ, गुरु और शिष्य परंपरा के अंदर आज ये एक बहुत बड़ा माइंड में टीचर के भी और स्टूडेंट के डाल दिया गया कि जो टीचर 15-20 मिनट तक या ऐसे कंटिन्यूअस टीच करेगा या आधा घंटा या एक घंटा टीच करेगा, उसको बीच-बीच में जोक और बच्चों को एंटरटेन करना है। वाई? क्वेश्चन इज कि अगर वो एंटरटेन करेगा तो उनकी जो स्विचिंग है, क्या ये कोई निर्धारित कर पाएगा कि अब जब उसको एक चीप जोक सुना दिया जाए और वो हंस जाए और उसकी हंसी के फव्वारे छूट जाए, क्या दोबारा वो उस पॉइंट पर उसी स्थिति में आ सकता है?
और उस स्थिति में आकर के क्या जो अगली स्थिति है वो उस अगली स्थिति, अगला स्थिति का मेरा मतलब है कि जो नेक्स्ट स्टेप है किसी भी एक टॉपिक का, तो क्या टीचर इज कैपेबल कि एवरी स्टूडेंट जो अभी एक मोड में था उसका जब आपने मोड चेंज किया तो उस सीरियसनेस के साथ में वापस आ जाएगा। तो मेरा एक मेरा अपना मानना है, ये मेरी अपनी अपनी पर्सनल राय है कि एक टीचर जहाँ उसको लगता है कि वो बच्चों का जो एक मोड था, जब उसको लगा कि बहुत ज़्यादा वो टफ हुआ है या बहुत ज़्यादा उसको लगा कि अब जो पॉइंट्स हैं वो प्रेक्षित नहीं हो पा रहे हैं, ट्रांसफ़र नहीं हो पा रहे हैं, तो किसी एक स्टोरी के थ्रू या किसी एक पॉइंट के थ्रू या कोई बैकग्राउंड ऑफ द टॉपिक उसके थ्रू वो उसको चेंज करके और जो अपना टॉपिक है उसको फर्दर कैरी कर सकता है, इंस्टेड ऑफ कि उनको वो चीप या जोक सुनाए और इस तरीके से उनके माइंड को एक्स्ट्रा एनर्जी दे करके एक्साइट कर दे, जो कि वापस अपनी उस पोजीशन पर आ ही ना पाए जिस पॉइंट ऑफ व्यू से उनको स्टडी करना था। तो यहाँ एक बड़ा ये आ, मैं सोचता हूँ, मेरी अपनी पर्सनल राय है कि आ, बच्चों को class के अंदर या आ, जैसे भी चीफ टाइप के जोक्स ना सुनाए जाएं या उनको एंटरटेन वर्ड जो है यूज ना किया जाए कि उनका जो एक मोड था आ, किसी पॉइंट को लर्न करने का या जो उनकी एक लर्निंग स्टेज थी इस वन आवर की, वो डिस्टर्ब हो जाए। तो पॉइंट केवल इतना ही कि जब एक टीचर class के अंदर जाए तो वो अपने जो मुद्दे हैं, जो अपने पॉइंट हैं, जो अपने स्टेप्स हैं किसी टॉपिक के, उनको डिस्क्राइब करें, स्टेप वाइज करें। और बच्चों का ये है कि आपका जो पर्पज़ है वो सीखना है किसी इंफॉर्मेशन को किसी टीचर के द्वारा, वो टीचर एक कैरेक्टर है तो उस कैरेक्टर को आपको एक्सेप्ट करना है। और टीचर का ये है कि अगर बाई चांस आज के परिप्रेक्ष्य जैसा हुआ है और उसमें भारत देश की एक जो संस्कृति है और जो ये ज्ञान विज्ञान का प्रोसेस था शेयर करने का और सिखाने का, उसमें व्यवधान उत्पन्न हुए हैं, उस संस्कृति को ख़राब कर दिया गया है, तो धैर्य रखें कुछ देर के लिए। अगर धैर्य जवाब दे जाए और आ, ऐसा कुछ करें तो हो सकता है आपको गुस्सा आ जाए या आप क्रोधवश कुछ ऐसा कर दें, तो उसके बाद लेकिन आप आ, के अंदर अगर गुण है टीचर के तो आप महसूस करेंगे कि आपने गलत किया है, तो उस गलती को आप उस स्टूडेंट के साथ में शेयर कर सकते हैं या class के साथ में शेयर कर सकते हैं कि that was the mistake because of this reason, और uh, आप महसूस करते हैं। एंड दैट टाइम जो students है, जो class है, उसको भी उस चीज़ को फील करना चाहिए कि जो टीचर आपका है उसने उसको फील किया और आपके साथ वो अटैच है because of some reason, because of some information. तो वो आप जब उसको एक्सेप्ट कर लेंगे तो आपके अंदर द्वंद्व नहीं आएगा, कॉन्फ्लिक्शन नहीं आएगा, आपके थॉट क्लैरिटी रहेंगे, उनका जो तरफ से जो ट्रांसफ़र था वो ट्रांसफ़र हो जाएगा। कि समाज के अंदर जो एक टीचर और एक स्टूडेंट के बीच जो रिलेशनशिप था उसको दूसरे परिप्रेक्ष्य में रख दिया गया है। आ, वो चाहे कुछ भी है और उस संस्कृति को चाहे जैसे भी हिट किया गया है, तो आज जो भी स्थिति है या जो भी अवस्था है उसमें फिर हम लोगों को गुरु और शिष्य की जो एक परंपरा है उसको दोबारा उसकी विवेचना और उसके बारे में बात करना ज़रूरी है। class के जो अभी एनवायरनमेंट है, टीचर का जो अपना एक कैरेक्टर है या जो एक प्रोसेस है, वो एक नौकरी नहीं है, वो एक रेस्पॉन्सिबिलिटी है, वो एक ड्यूटी है to convey that information by which basically students और a particular individual attain that situation or that kind of situation, state of the mind basically, so that वो कंट्रीब्यूट कर पाए उस जो नॉलेज का पाथ है उसके अंदर, एक किसी स्टेज के अंदर, एक किसी स्टेट के अंदर, राइट। तो ये जो आप पढ़ते हैं और जो टीचर पढ़ा रहे हैं, तो आप एक ऑलरेडी जो स्टडी है उसको सीख रहे हैं और उसको सीखते सीखते आप एक किसी पाथ पर चलेंगे, उस पाथ पर आपका कुछ कंट्रीब्यूशन होगा, तो उस कंट्रीब्यूशन को आप अच्छे से दे पाएँ जिससे आपके परिवार का, समाज का, देश का, संसार का उत्थान हो, आ, वो सभी के लिए सहायक हो। तो ऐसा आ, इस तरीके से ये परंपरा है। तो वो परंपरा केवल आ, एक धन के साथ संबंध की ना रहे कि एक टीचर का स्टूडेंट के साथ में रिलेशनशिप अच्छा या बुरा इसलिए हो जाए कि सैलरी कम है या जो पैसा स्टूडेंट की साइड से जब आप पर्सनली उसको टीच करते हैं कम है या उससे मिल रहा है, तो इस तरीके के जो आ, भाव हैं या ये ये जो संबंध हैं या यहाँ पर जो है ये आपके अंदर कुछ ऐसा आ जाए जिससे ये पक्षपात हो जाए, तो वो ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। तो आज केवल मैं आ, मेरे ये अपने विचार और इन विचारों में जहाँ तक भी है, आ, जहाँ तक भी रहा, मैं अपने अनुसार, अपने मेरे मत के अनुसार मैं रख पाया। और अगर कहीं विभेद रहा और आ, आप उसके पक्ष में नहीं हैं तो आप उस पक्ष को रख सकते हैं और मैं कोशिश करूँगा कि उसको देख पाऊँ। तो बहुत बहुत आपको हार्दिक शुभकामनाएं। जो शिक्षक दिवस है आज का 5 सितंबर 2023, तो दोबारा फिर शिक्षक दिवस की आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं।